और मेरे सुर्वीरों कैसे हो हम तैयारी कर रहे हैं जवाहन नोदे विद्याले इंट्रेंस एक्जाम क्लास नाइट की और आज हम करेंगे कुछ हिंदी प्रशनोत्री जो की बहुत ही इंपोर्टेंट है विलोंसर्दों के हर कोश्चन के लिए आपको मिलेंगे 10 सेकंड का टा कोश्चन आपके सही हुए अगर आपका 25 सही होते हैं तो कमेंट पॉक्स में जाका लिखिएगा 25-30 क्योंकि इसके बाद मुझे पता लग जाता है कि भाई आपके किसने कोश्चन सही हुए अभी आपको कितनी तयारी की जरूरत है ठीक है न तो चलो इतना कर लिजेगा और को और साथ है साथीफीर करने से पहले आपतना करें अगर मैं लोग चेनल पी करके करके विट आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि उनुह हमारे हर toास की नोटिफिकेशन मिलते रहे साथ इंग्लिस grammar की तयारी के लिए या फिर class 6-10 की math, English और science इन ती चीजों को पढ़ने के लिए आप अपना दूसरा चैनल पढ़ लिया उसको subscribe कर लेजिए उसका विल लिक के description में है जहाँ पर हम लोग अप्रेल से अप नहा बैस शुरू होगा किसकी class 9th की math का तो चलो फिर हम आते हैं सीधा आज के question पर तो आज का पहला question क्या दिया गया आज का पहला question दिया गया है कि विमुख का विलोम सब्द क्या होगा तीक है यहाँ पर हमको विलोम सब्द बताने है तो विमुख का विलोम सब्द बताना है और आपके option से A हैं आमुख, B उन्मुख, C प्रमुख या फिर D इन में से कोई नहीं और आपका समय शुरू होता है आप तो काफी सारे बच्चों ने सही answer दिया, काफी सारे बच्चों का answer गलत भी था तो विमुख का विलोम सब्द होता है उन्मुख, यानि कि इसका B option जो होगा ये correct होगा विमुख का विलोम सब्द होता है उन्मुख, क्या लोग भई अगला question देखते है Question number 2, question number 2 क्या दिया गया बच्चा है कि किर्तिम का विलोम क्या होगा किर्तिम का विलोम है यानि किर्तिम का विलोम बताना है आपके option A है प्राक्रत, B है असली, C है आप्राक्रतिक या फिर D है निर्मित चलिए आपका समय शुरू होता है अब तो किर्तिम का विलोम होता है वो होता है प्राक्रत भई किर्तिम का मतलब क्या होता है जो बनाया गया हो अब प्राक्रत का मतलब क्या होता है जो हमें प्रक्रत से मिली हो अना किर्तिम तो यह क्या है हमारी किर्तिम रेसे प्राक्रत रेसे पढ़े हो तो वह इसे किर्तिम से प् अगला कोशन क्या दिया गया अगला कोशन दिया गया है कि अनुकूल सब्द का विलोम बताना है किसका अनुकूल सब्द का माय ओप्सन क्या है आप्सन ए है प्रतिकूल भी अपकूल सी अनुकूलन या फिर दी सानुकूलन तो अनुकूल सब्द का विलोम बताना है और आपक समय सरू होता है अब तो बिल्कूल यहाँ पर अनकूल सब्द का विलूम होगा प्रतिकूल तो यहाँ पर ए आप्शन जो होगा यह बिल्कूल करेक्ट होगा अनकूल सब्द का विलोम होता विच्चा प्रतिकूल तो A option क्या है हमारा सही है अगले question पर हम आजाते हैं अगला question दिया गया है उतकर्स उतकर्स अब देना उतकर्स का विलोम क्या होगा चलोगे उतकर्स का विलोम क्या होगा आपके options है A Aupchars, B Paramos C Sेंघर्स and D Emers तो चलिए आपका समय शरू होता है तो उतकर्स का विलुम होगा आपकर्स यहाँ पर हमारा A option जो होगा वो बिलकुल correct होगा उतकर्स का विलुम क्या होगा आपकर्स होगा ठीक है? चलो भई, जो वच्छे इननको नहीं पता तो उनको याद हो क्या होगा आगे question पे पढ़ते हैं अगला question क्या है? कि उत्थान का willowm है option उत्थान सब्त में पूछा जा रहा है इसका willowm क्या होगा? आपके option A. 9 B. पतन C. उतकर्स या फिर D अवनत उत्थान का विलूम बताना है और आपका समय शुरू होता है अब तो बिल्कुल उत्थान उत्थान का मदलब उटना और पतन का मदलब गिरना तो इसका मुलब B option जो होगा ये सही होगा उत्थान का विलोम क्या होगा पतान होगा अगला question देखते है भई अगला question question number 6 तो question number 6 क्या दिया गया है वक्र सब्द का सही विलूम बताना है क्या बताना है वक्र का सही विलूम आपके option से A. तिर्चा, B. छोद्र, C. रिजू या फिर D. टेड़ा तो वक्र सब्द का विलूम बताना है और आपके समय शुरू होते हैं अब बिल्कुल तो आपलोगोंने बताया है कि वक्रिका क्या मतलब होता है और रिजू हना वक्रिका मतलब होता है और रिजू क्या पक्षा होता है अगले कोशन सब्द कर नहां Q7 दिया गया अमर सब्द का विलूम बताना है किसका अमर सब्द का विलूम बताना है तो हमारे option से A मर्थ्य, B समर, C अजर या फिर D अग्य बताओ भई तो अमर सब्द का विलूम क्या होगा अमर सब्द का विलूम आपका समय सुरू होता है अब तो बिल्कुल आपका जवाब बिल्कुल सही है, ए होगा, अमर जो मरे न, मरते जो मरे, तो इसका मतलब अमर का जो विलोम होगा, वो क्या होगा, मरते होगा, तो option A जो होगा, ये बिल्कुल correct होगा, अगला question देखते हैं बच्चा, question number 8, अगला आठ्वा question दिया गया, अनिवार ये सब्द का विलोम बताओ, किसका बताना है, अनिवार ये सब्द का विलोम बताना है, आपके option से A एच्चिक, B आवस्यक, C अनएच्चिक, या फिर D वैकल्पिक, और आपका समय सुरू होता है अब, तो देखो, अनिवार ये का क्या होता है, अनिवार ये का होता है, जो अनिवार ये होता है, उसका option होगा, जो अनिवार ये है, अनिवार का ये विलोम होगा, वो हो जाएगा, जो चीज बहुत जरूरी है, वो जरूरी नहीं है, अनिवार का क्या हो जाएगा, यहां पर, सरी अब एकल्पिक का यहाँ पर आपका वैसे तो अनिवारे का अच्छिक भी हो सकता है मलब अनिवारे है करना या तुम्हारी इच्छा हो तो करो या ना करो तो उस हिसाब से तो भई मेरे हिसाब से यहाँ पर आपका option A correct होना चीए ठीक है तो यह correct answer क्या होगा A अनिवारे का सही option क्या होगा A होगा अच्छिक बताओ भई सोन में आ गया तो आठवे का A option जो होगा यह बिल्कुल correct होगा बतागी सोन में चलो अगला question देखते है question number 9 तो question number 9 क्या दिया गया है कि V.I.E. का विलोम बताना है किसका V.I.E. का विलोम बताना है V.I.E. सब्द का विलोम बताना है आपके option से A धना गम B आमदनी C धन या फिर D.I.E. तो V.I.E. सब्द का विलोम बताना है आपका समय सुरू होता है अब तो बिल्कुल यह तो साभी बच्चों का सही हुआ तो V.I.E. का जो विलोम होता है वो होता है I अना V.I.E. का मतलब होता है खर्च करना ओर I.E. का मतलब होता है कमाना तो V.I.E. का जो विलोम होगा वो क्या होगा वमारा I या यानि D.I.E. option जो है यह बिल्कुल correct होगा अगला कोर्शन देखते है question number 10 तो question number 10 दिया गया है, संयोग का विलोम क्या होगा, संयोग सब्द का विलोम बताना है, किसका, संयोग सब्द का विलोम बताना है, option A है, विप्रलंभ, B है वियोग, C है विरह है, या फिर D है मिलना, चलो बई, बताओ, संयोग सब्द का विलोम, और आपका समय शुरू होता है कब तो संयोग सब्द का विलूम होता है लग हो ना तो संयोग का विलूम होगा वियोग तो यहाँ पर बी ऑप्शन जब होगा यह बिल्कूल करेक्ट होगा तो भाइन आज के यह 10 कोशन होगा अभी और कोश्चन बाकी है लेकिन अभीत है कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक निकिए तो वीडियो का लाइक टार्गेट आज का 150 प्लस का है तो भाई जिन बच्चों ने लाइक निकिया वो लाइक करते हैं और जो चैनल पर नहे हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे ठीक है न चलो भई आगे बढ़ते हैं अगला कोश्चन अगला कोश्चन उमें दिया गया है सूच में सब्द का विलोम क्या होगा सूच में सब्द का विलोम बताना है में सूच में का विलोम बताना है ऑप्सन ए है बड़ा बी छोटा सी विसाल या फिर डी और आपका समय शुरू होता है, अग… तो बिल्कुल, आप लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दो cigarettes हों सूच मेका, ज़ो… सूचम काइगा, विलोम होगा, पना सूचम का एस थूल. तो यहाँ सूचम का जो विलोम होगा, वो क्या होगा, इस थूल. यहाँ पर d option जो होगा, ये बिलकुर correct होगा आगे बढ़े चलो भई अगला देखते हैं अगला question दिया गया है उपेच्छा सब्द का विलोम बताना है हमें उपेच्छा सब्द का विलोम बताना है तो हमाय option क्या है option A है अपेच्छा, B उथपेच्छा, C परिच्छा या फिर D अउहेलना चलो भई तो यहाँ पर हमें क्या बताना है उपेच्छा सब्द का विलोम बताना है और आपका समय शुरू होता है अब तो बिलकुल आप लोगों ने इसका भी सही आंसर दिया तो उपेच्छा का सही विलोम क्या होता अपेच्छा यानि कि A option जो होगा यह बिलकुल correct होगा उपेच्छा का विलोम क्या हो जाएगा अपेच्छा जोगा यह correct आंसर होगा अगला question देखते हैं अगला question है, अभिग्य सब्द का विलोम बताना है, किसका बताना है, अभिग्य सब्द का विलोम बताना है, तो आपके option से A. अज्यानी, B. अन्भिग्य, C. मूर्ख, या फिर D. भिग्य, और आपका समय शुरू होता है अब, तो अभिग्य का विलोम क्या होगा, बच्चा, D होगा, अभिग्य का विलोम जो होगा, वो का भिग्य, यानी कि D option जो होगा, यह हमारा correct होगा, अभिग्य सब्द का विलोम क्या होगा, भिग्य, चलो भई, आगे देखते हैं, अगला question है, आउनत, अगला question है, आउनत सब्द का विलूम बताना है किसका बताना है आउनत सब्द का विलूम बताना है तो यहाँ पर आपके option से A बढ़ना B उपर C उन्नत या फिर D आउनती और आपका समय सुरू होता है अब तो विल्कुल यहाँ पर आपका जवाब सही C option जो होगा यह विल्कुल करेक्थ होगा अउनत का विलूम होता है उन्नत तो यहाँ पर C option जो होगा यह बिल्कुल करेक्थ होगा अगला question जैखते है हुए question number 15 question number 15 क्या दिया गया है किसका नीरस सब्द का विलूम बताना है तो आपके option से A बिनारस के B रसीला C मीठा या फिर D सारस, नीरस सब्द का विलोम बताना है और आपका समय सुरू होता है अब नीरस जिसमें कोई रस ना हो और उसका विलोम जिसमें रस हो यानि की सारस तो यहाँ पर D option जो हमारा विल्कुल सही होगा, नीरस का विलोम क्या होगा बच्चा, सारस होगा अगला question आते है, question number 16, तो question number 16 में कितना हो जाएगा, करून करून सब्द का विलोम बताना है, किसका बताना है, करून सब्द का विलोम बताना है आपके option है, A. निठूर, B. निठूर, C. निर्दय, या फिर D. करून सब्द का विलोम बताना है और आपका समय शुरू होता है अब तो बिल्कुल यहाँ पर करोन सब्द का विलूम क्या होगा करोन सब्द का विलूम होगा निश्थोर यानि कि option A जो होगा यह बिल्कुल करेक्ट होगा करोन सब्द का विलूम क्या होगा निश्थोर यानि कि option A जो होगा अगले कोश्चन पर पढ़ते हैं, कोश्चन नमबर 17, तो कोश्चन नमबर 17 दिया गया, मलिन सब्द का विलोम बताना है, किसका विलोम बताना है, मलिन सब्द का विलोम बताना है, आपके option A है, मेल रहित, B है, सुद्रा, C है, सच्छ, या फिर T है गंदा, तो आपको मलिन का विलूम बताना है और आपका समय सुरू होता है अब तो मलीन का मतलब गंदा होता है ना तो सच का मतलब साफ होता है तो यहाँ पर अमारा क्या हो जाएगा c option जहोगा यह बिल्कुल correct होगा तो मलीन सब्दक का विलूम क्या होगा बच्चा सच होगा यानि कि c option correct होगा अगले question पे आते हैं question number 18 व्यास सब्द का विलोम बताना है किसका विलोम बताना है व्यास सब्द का विलोम बताना है तो आपके option A है संचेप B है समास C है लगुत या फिर D है संसलेशन चलिए और आपका समय शुरू होता है अब तो व्यास सब्द है व्यास का जो विलोम होता है वो होता है समास व्यास का जो विलोम होता है वो होता है समास कि यहाँ पर हमारा व्यास सब्द का सही option क्या होगा समास यानि कि हमारा B option जो होगा यह बिलकुल correct होगा बातागी समझ में चलो आगे बढ़ते हैं अगला question question number 19 question number 19 दिया गया question number 19 हमारा दिया गया है vamanusya का प्रयावचिय सोरी प्रयावचिय गया रहा हूँ विलूम बताना है vamanusya का विलूम बताना है और आपके options क्या है आपके option A है भिग्य B है अभिग्य C है सौमनसya या फिर D है अन्य भिग्य ठीक है और आपका समय शुरू होता है आप तो vamanusya का सही विलूम होगा सौमनसya यानि कि C option जो होगा ये correct होगा vamanusya का विलूम सब्द क्या होगा सौमनसya तो यानि कि C option जो होगा ये बिल्कुल सही होगा अगले question पर देखते है अगला question हमें दिया गया है सोसक सोसक सब्द दिया गया और सोसक सब्द का विलूम बताना है किसका बताना है सोसक सब्द का विलूम बताना है आपके option A है पोसक B है सोसित सी है पोसक और डी है सोसंड अरे दो बार पोसक आ गया चलो भई और आपका समय सुरू होता है अब यहाँ पर बिल्कुल आपका जवाब सही था कोई लोगों ने ए बताया कोई लोगों ने सी बताया तो यहाँ पर हमारे दोरों ओप्सन जो है वो सही है यह टाइपिंग मिश्टेक थी चलो फिलाल तो यहाँ पर सोसक का जो विलोम होगा वो क्या होगा पोसक होगा तो हमारे ए और सी यहाँ पर जिन बचों ने आंसर दिया उनका दोनों का सही है चलो आगे बढ़ते हैं फिर अगला जो कोई रोपन दी है प्रत्या रोपन सी है रोपन या फिर डी नी रोपन उन्मूलन सब्दकार विलोम बताना है और आपका समय सुरू होता है अब तो उन्मूलन सब्दकार जो विलोम होगा वो होगा आरूपन क्या हो जाएगा आरूपन यानि कि हमारा ओप्सन ए जैवोगा बच्चा ये बिलकुल सई होगा अगला कोश्य ने नंबर तो कोश्य पुद्यान नहीं दे रहो तो लाइक का टार्गेट अज आज का 150 प्लस का है तो बच्छा जैसे यसे आते रहो वैसे वैसे करते रहो ठीक है और जो बच्छे नहीं आते रहे वो चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहे चलू आगे बढ़ते हैं अगला जो question है वो सब्द हमें दिया गया 22 का चिरंतन ठीके न चिरंतन तो चिरंतन का हमें विलोम बताना क्या बताना चिरंतन का विलोम बताना हमारे option क्या है A. नस्वर B. अनस्वर C. नाष या फिर D. अंत चिरंतन का विलोम क्या होगा और आपका समय शुरू होता है अब तो देखो चिरंतन का सही विलोम होगा नश्वर क्या हो जाएगा option A है नश्वर चिरंतन का विलोम होगा नश्वर तो A option जो होगा यह बिल्कुल correct होगा अगला question देखते हैं अगला question दिया गया ग्रस्ट सब्ड का विलोम बताना है किसका ग्रस्ट सब्ड का विलोम बताना है तो ग्रस्ट option है A खुला B मुक्त C स्वच्छंद या फिर D अग्रस्ट चलो गया और यह तो बहुत ही आसान है और आपका समय शुरू होता है अब तो बिल्कुल आप लोगोंने बिल्कुल सभी जवाब दिया यहाँ पर क्या हो जाएगा ग्रस्ट का विलोम होगा यानि ग्रस्ट और अग्रस्ट तो यहाँ पर हमारा D option जो होगा यह बिल्कुल क्या रिक्ट होगा ग्रस्ट सब्ड का विलोम क्या हो जाएगा अग्रस्ट तो यहाँ पर हमारा D option जो होगा, यह बिलकुल सही होगा, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला question देखो, question number 24, तो question number 24 क्या रिया गया, आउनी सब्द का विलोम क्या होगा, किसका, आउनी सब्द का विलोम क्या होगा, आपके option से A धरा, B ससांक, C अंबर, या फिर D सितारा, चल तो आउनी सब्द का विलोम जो होगा, वो होगा हमारा अंबर, क्या होता है, C सब्द, यानी कि आउनी सब्द का विलोम होगा, वो हो जाएगा, अंबर, यानी कि C option जो होगा, यह बिलकुल correct होगा, आउनी सब्द का क्या हो जाएगा, विलोम, C यानी कि अंबर, अगला question द तो यहां पर हमारा option A है अविलासा, B है लालसा, C है अनिष्ट, या फिर D है प्रविष्ट और आपका समय शुरू होता है आप तो बिल्कुल यहां पर हमारा C option जो होगा यह बिल्कुल correct होगा, C option क्या है इस्ट का अनिष्ट, तो अनिष्ट सब्द जो होगा यह बिल्कुल सही होगा, ठीक है अगला देखते हैं question number 26, तो question number 26 क्या दिया गया कि मानो सब्द का विलोम बताना हमें, क्या दिया गया मानो सब्द का विलोम बताना है, किसका विलोम बताना है, मानो सब्द का विलोम बताना हमाया options क्या है, A दानो, B दायत्य, C राच्छस, या फिर D पुरुस, तो मानो सब्द का विलोम क्या होगा और आपका समय सुरू होता है आओ तो बिल्कुल जहाँ पर मानो सब्द का जो विलोम होगा वो हो जाएगा हमारा दानो मानो सब्द का विलोम क्या हो जाएगा दानो तो ए ओप्सन जो होगा ये बिल्कुल करेक्ट होगा मानो सब्द का विलोम क्या होगा हमारा A option जो होगा दानो ये विल्कुल सही होगा चलो वह अगला question देखते हैं अगला question दिया गया question number 27 तो question number 27 या अचार सब्द का विलोम क्या होगा अचार सब्द का विलोम क्या होगा आपके option से A. आना चार B. आनाचार C. अत्याचार या फिर D. विचार और आपका समय शरूर होता है अब तो बिल्कुल यहाँ पर सही आपका जवाब तो यहाँ पर क्या हो जाएगा A. आप्सन जो है यह करेक्ट होगा A. आचार का विलोम क्या हो जाएगा आनाचार आचार का विलोम क्या हो जाएगा आनाचार चलो भई अगला कोश्चन देखते हैं अगला कोश्चन दो है आकास सब्द का विलोम बताना A. धर्ति या B. आस्मान या C. पहार या D. पाताल आपका समय शरूर होता है Portuguese경 तो बिल्कुल, आपका जवाब तो एकदम सही निकला, आकास का जो विलोम होगा, वोगा, वो क्या होजाएगा, पाताल जो होगा, ये विल्कुल करेक्ट आंसर होगा, अगला question देखते हैं, question number 29 question number 29 है teach teach न सब्द का विलोम क्या होगा तो teach न सब्द का विलोम हमें बताना है option A है तीवर B है कुंठ C है छीड या फिर D है मंद तो teach न सब्द का विलोम क्या होगा तो आपका समय सुरू होता है अब तो teach न सब्द का विलोम जो होता है वो होता है चुंठ यानि कि B option जो है वो सही होगा ठीज़का जो option teach न का विलोम क्या होगा कुंठ है यानि कि B option जो होगा ये विलकुल सही होगा चलो भई, उन campaign 191 का B सही होगा अगला question देखते हैं दिवस, अगला question number 30 दिया गया है, दिवस का विलोम क्या होगा, आपके options A हैं, रात, B, रात्री, C, अंदकार, या फिर D, रजनी, और आपका समय शुरू होता है आप तो यह भी भाई, आपका जवाब बिल्कुल सही निकला, तो जो दिवस सब्द होता है, इसका जो विलोम होता है, वो क्या होता है हमारा रात्री, यानि कि B option जो होगा, यह बिल्कुल correct होगा, तो यहाँ पर B option जो होगा, वो बिल्कुल correct होगा, ठीक है, अगर इसमें कुछ है प्रेश में जो है आसंगत हो आपके इसराप से लगता हो कि उसके आणसर सही रही है तो वह आप हमसे टेलेग्राम पर डिसक्स कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में टेलेग्राम कर दिया गया है वहाँ से जाकर टेलेग्राम जोईन कर दीजेगा तो यह आज के तीस कोश्चन थे आप लोगोंने आंसर दे तो कमेंट बॉक्स में जाकर इस पर बताईएगा कि कितने कोश्चन आपके 30 में से कितने अगर 25 लिख के अपना अंसर दिजेगा तो चलो फिर बच्चा लोग आज के लिए इतना ही रखते हैं वीडियो अगर आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजे एक 150 प्लस लाइक का टार्गेट मैंने आज रखा था अब देखते हैं यह कंप्लीट होता ही कि नही जारी कर रहा है आगे चलके हम आगे की क्लासे क्लास 6-10 के मैस साइंस इंगलेज हम वहाँ पर पढ़ेंगे एंस्काटी बुक्स कि जो कि आपके स्कूल में पढ़ा ही जाती है तो जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और अपने रिलेटिव सो गएरा अपने फ्रें वन दे मात्रम